संदीप माहेश्वरी, इनको आप जानते ही होंगे, भारत के यूट्यूब पर या इंटरनेट पे सबसे ज़्यादा पॉपुलर मोटिवेशनल स्पीकर्स में से एक। यूट्यूब पे 28 मिलियन से भी ज़्यादा इनके फॉलोअर्स हैं। एक सफल एंटरप्रेन्योर पहले रह चुके हैं और अब एक बहुत सफल मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में देखे जाते हैं। इन्होंने रिसेंटली एक वीडियो में किसी एक स्कीम के बारे में बात की और सामने आई है एक पॉन्जी स्कीम, ऐसा इनका कहना है। और पूरे इंटरनेट पे हंगामा मचा है कि दो यूट्यूबर आमने सामने हैं, क्योंकि इन्होंने अपने वीडियो में एक और किसी बड़े मोटिवेशनल स्पीकर की बात की और कहा कि एक और बड़े मोटिवेशनल स्पीकर जो एक स्कीम या एक कोर्स बेच रहे हैं वो शायद एक पॉन्जी स्कीम या फिर एक पिरामिड स्कीम की तरह है। ये आरोप लगाए गए संदीप माहेश्वरी के द्वारा। लेकिन रिसेंटली अब ये सामने आया कि नाम किसका था और उन्होंने अपने कम्युनिटी पोस्ट में भी खुल के पोस्ट किया और लगातार सामने बन रहा है कि ये केस बन चुका है संदीप माहेश्वरी वर्सेस विवेक बिंद्रा के रूप में। दोनों बहुत पॉपुलर यूट्यूब मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, दोनों पुराने बिजनेसमैन हैं और ये लड़ाई आखिर क्या है और कैसे ये दो लोग जो दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर्स थे, काफ़ी पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ यूट्यूब पे काफ़ी इन्होंने फैन फॉलोइंग भी इनकी है, तो क्यों भिड़ गए हैं आपस में संदीप माहेश्वरी और विवेक बिंद्रा? कौन है ये लोग और क्या है ये माजरा, डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Welcome to GyanKosh. Sandeep Maheshwari पे पहले आते हैं, जो एक सक्सेसफुल मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में आज जाने जाते हैं, लेकिन उनकी शुरुआत असल में इमेजेस बाजार नामक वेबसाइट से हुई, जिसके सीईओ ये थे और एक बहुत बड़ा प्रोमिनेंट ये एक बिजनेस था, बहुत प्रोमिनेंट अभी भी एक वेबसाइट है जिसके थ्रू इमेजेस ये बेचते थे और जिसमें बहुत सफल रहे। ये उसके सीईओ अभी भी है प्रेजेंटली। और विवेक बिंद्रा भी बिजनेस कंसल्टेंट थे और अभी वो फेमस मोटिवेशनल स्पीकर हैं और उन्होंने बाद में अपनी खुद की कंपनी बड़ा बिजनेस भी खोल लिया है। अब मामला ये है कि ये दोनों ही बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं। 20 मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर अगर आपके हो, करोड़ों फॉलोअर्स आपके फेसबुक इंस्टाग्राम पे हो, तो आप निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी शख्सियत है। मुद्दा तब उछला जब संदीप माहेश्वरी ने एक रीसेंट वीडियो किया। इस वीडियो में उन्होंने कुछ बच्चों से बात की, जो बच्चे कह रहे थे, जो 18 से 20 साल के युवा थे, उनका ये कहना था कि उन्होंने एक कोर्स खरीदा जो कोर्स काफ़ी महंगा था, 35 से 50 हज़ार रुपये का था, लेकिन उस कोर्स से उन्होंने कुछ नहीं सीखा और उनके बाद उन पर दबाव बनाया गया उनके परिवार वालों के द्वारा कि कोर्स खरीदो, ये खरीद के तुम अमीर बन जाओगे, लाखों कमाओगे, क्योंकि ये एक बहुत फेमस कोर्स है। लेकिन वहाँ इन्हें ज्वाइन करने के बाद पता लगा ये जो कोर्स बहुत महंगा बिक रहा था, असल में इस कोर्स को खरीदने के बाद उन्हें बिजनेस करना तो नहीं आया, ना ही उन्होंने कुछ विशेष सीखा, बल्कि उनको ये कोर्स और आगे लोगों को सेल करने के लिए बोला गया, उसकी कमीशन इन्हें मिलती। तो यानी सिचुएशन ऐसी ही सी लगी, ये एक पिरामिड स्कीम सा सिस्टम लगा। और कहा यह जा रहा था पहले कि किसी का नाम नहीं लिया गया था, लेकिन अब मीडिया रिपोर्ट्स में क्लियरली बताया गया है कि जिस व्यक्ति के बारे में बात की जा रही थी वो थे विवेक बिंद्रा और उनके बेचे गए कोर्सेस। अब आती है बात विवेक बिंद्रा पे, जो खुद एक बहुत फेमस सक्सेसफुल बिजनेस थे, बिजनेस कंसल्टेंट रहे हैं और अब उन्होंने अपने खुद का यूट्यूब चैनल है, कई सारे बिजनेसेस रन करते हैं और एक प्रोमिनेंट कंसल्टेंट की तरह देखे जाते हैं। इनका एक बिजनेस वेंचर है बड़ा बिजनेस, और कहा यह जा रहा है कि उनमें ये कुछ इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट बनाते हैं और वो बनाने के लिए आपको एक कोर्स देखना होता है, कोर्स ज्वाइन करके आप बिजनेस कंसल्टेंट बनते हो और बाद में और आइडियाज़ को एक्सपेंड करते हो मार्केट में।
इसी को लेकर कहा जा रहा है कि ये बातें हैं। अब इन दोनों के बीच में ठन पड़ी है और ये लड़ाई बहुत बड़ी हो चुकी है, क्योंकि माहेश्वरी ने अपने कम्युनिटी पोस्ट में ऐसा लिखा है कि इनको Vivek Bindra की टीम की तरफ से धमकियां मिल रही हैं, इनके घर पे भेजा जा रहा है और इनको नोटिस भेजा जा रहा है। कहा जा रहा है अपने यूट्यूब अकाउंट से वो चैनल डिलीट कर दो, और यहाँ तक बोला जा रहा है कि आप ये धमकी नहीं दे सकते, हमारे साथ पूरी यूट्यूबर्स की कम्युनिटी है और हम इसका पर्दाफाश करेंगे, क्योंकि इनका ऐसा मानना है कि ये कोर्सेज बेचने में एक तरह का स्कैम हुआ है, जहां जानबूझकर ऐसे लोगों को कोर्सेज बेचे जा रहे हैं जो इस, जिनका इनको कोई फ़ायदा नहीं होगा और एक पिरामिड स्कीम की तरह इसे क्रिएट किया जा रहा है। अब आपके मन के अंदर एक सवाल होगा कि पिरामिड स्कीम असल में होती क्या है, एमएलएम हम बार बार सुनते हैं स्कीम्स के बारे में, क्या होता है ये, वो भी जानेंगे। पहले समझिए संदीप माहेश्वरी के इस, इन बातों को, जहां उन्होंने कहा है कि ये सीधा सीधा इनको लग रहा है कि इनको एक्सपोज इन्होंने किया है Vivek Bindra को, इसलिए वो इनके ऊपर दबाव बना रहे हैं। हम ये नहीं कह रहे कि Vivek Bindra ने कोई स्कैम किया है, टू बी क्लियर, क्योंकि अभी तक कुछ पता नहीं है। कोर्स बेचना सबका अधिकार है, इसलिए हम इसके बारे में कुछ अभी नहीं कह सकते। इसके बारे में और डिटेल से डिस्कस करते हैं अभी। लेकिन एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, 2025 आपका अटेम्प्ट है, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एक स्ट्रक्चर होना प्रिपरेशन का, क्योंकि इतनी लंबी टाइम तक आपको ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स सारे कॉन्सेप्ट समझने हैं, कॉन्सेप्ट के पीछे का कॉन्टेक्स्ट भी समझना है कि कॉन्सेप्ट क्या है और क्या इसका यूजेज है, क्या कहानी है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस तरह चीज़ों को समझा जाए ताकि आप बेहतर तरीके से उस नॉलेज का यूटिलाइजेशन कर सके अपने एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, और तब वही नॉलेज आपके काम आएगी इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए। सिर्फ पढ़ने से काम तो बनेगा नहीं, और इतनी लंबे पीरियड में लोग मोटिवेशन खो देते हैं, कंसिस्टेंसी खो देते हैं, इसलिए क्लासेस, गाइडेंस और सिस्टम बहुत ज़रूरी है। ये सब प्रोवाइड करता है आपको PW ONLYIAS अपने इस नए कोर्स के साथ, जहां आपकी दो बड़ी परेशानी, क्वालिटी और अफोर्डेबिलिटी का सॉल्यूशन लेके आ चुका है। ऑनलाइन कोर्सेज बहुत क्वालिटी के साथ कभी कभी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, लेकिन यहाँ ऑफलाइन क्लासेस की तरह ही क्वालिटी को मेंटेन किया गया है और जो क्लासेस है वो केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है, जो बहुत ही अफोर्डेबल है और आपको प्रिपेयर करती है अपने इस एग्जाम के लिए। प्लस आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी है अपने घर में बैठ के तैयारी करने का, और जहां जो टीचर्स आपको पढ़ाएंगे वो पूरी तरह आपको ट्रेन करेंगे किसी भी तरह की आने वाली समस्या को लेकर। ये कोर्स केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे उपलब्ध है, आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में मिल रहा है टाइटन और संकल्प के नाम से। इसकी डिटेल आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इसके बारे में और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा, जहां से आप इस कोर्स के बारे में और समझ पैदा कर सकते हैं और अगर ज़रूरत पड़े तो इसे ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो ये था एक कोर्स। अगर आप 2025 के लिए अटेम्प्ट को लेकर सीरियस हैं तो बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है ये कोर्स। ज़रूर जानिए इसके बारे में ज़्यादा, लिंक पे क्लिक करके। अब आते हैं इस टॉपिक के ऊपर कि देखिए, अब संदीप माहेश्वरी ने यह भी कहा है कि जो कोर्स बेचा जा रहा है, इनका कहना है कि अगर कोई कोर्स बेच रहे हो तो कोई स्कैम नहीं है, वो एक बिजनेस है। लेकिन अगर आप एक कोर्स बेच रहे हो ये बोल के कि वो कोर्स करने के बाद आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा या एक जादुई वो चीज़ है, इन्होंने एग्जाम्पल लिया कि किसी गंजे को कंघी बेचना स्कैम नहीं है, लेकिन ये बोलना कि जादुई कंघी है जिससे आपके बाल उग जाएंगे एक महीने के अंदर तो स्कैम है, और वो पैसे वापस ना करना जब आप इतनी महंगी कंघी किसी को बेच दो और फर्क ना पड़े उनके ऊपर, तब इसे कहते हैं स्कैम है। उनका कहना है कई सारे इनोसेंट लोगों को फंसाया गया है जो बहुत गलत है, तो स्कैम का नाम इन्होंने इसको दिया है। हालांकि इन्होंने सीधा सीधा किसी का नाम इस पोस्ट में नहीं लिया, लेकिन पिछले पोस्ट में विवेक उन्होंने बोला है और मीडिया रिपोर्ट सीधा सीधा विवेक बिंद्रा का नाम ले रही है। तो ये बातें तो है, पर सामना ये भी है कि असल में इनका जो प्रोजेक्ट है वो जानने से पहले समझते हैं पिरामिड बिजनेस मतलब होता क्या है। देखिए, एक व्यक्ति ने एक बिजनेस स्टार्ट किया, मान लीजिए आपने एक साबुन बनाया, अब आपको साबुन बेचना है। आपने एक व्यक्ति को कहा भाई साबुन ले लो, मेरा बहुत अच्छी क्वालिटी का साबुन है, मैं मार्केट में साबुन दस रुपये का मिलता है, मैं तुम्हें नौ आठ रुपये का दे रहा हूँ, तुम्हें भी आठ रुपये का दे रहा हूँ, आगे जाके साबुन को तुम आठ रुपये में बेच देना, नौ रुपये में तुम इस साबुन को आगे बेच देना, नौ नौ रुपये का साबुन बेचते जाओ और तुम इनको कहना और आप नौ नौ रुपये का साबुन बेचो। हर साबुन की बिक्री पे आप कह रहे हो कि जितने साबुन आप बेचोगे आपको मैं एक रुपये कमीशन दूंगा। और फिर ये आगे आके एक लोग और बोलेंगे भाई आप जितने लोगों को बेचोगे मैं आपको पचास परसेंट कमीशन दूंगा, पचास पैसा। फिर ये बोलेंगे हाँ मैं आपको पचास पैसा कमीशन दूंगा हर साबुन की बिक्री पर। तो इस तरह सामान बिकते चले जाएंगे और कमीशन मिलते चले जाएंगे। यानी एक व्यक्ति दूसरे को सामान बेचेगा, दो व्यक्ति दो लोग और सामान बेचेगा, दो व्यक्ति चार लोगों को सामान बेचेंगे, इस तरह एक चेन बनती चली जाएगी। इसे कहते हैं पिरामिड। यानी एक व्यक्ति ने पैसे लिए, एक व्यक्ति ने सामान खरीदा सौ रुपये का, कोई जैसे कोर्स खरीदा कोई, उस कोर्स को उसने देखा, फिर उसको कहा गया कि भाई दो लोग और कोर्स बेच दो तो आपको कमीशन मिलेंगे। दो लोगों को और कोर्स बेचे, इन्होंने भी सौ सौ रुपये का कोर्स खरीदा और इस व्यक्ति को हर कोर्स के बीस रुपये कमीशन मिल गए। अब इनको बोला गया आप कोर्स बेचो तो आपको भी कमीशन मिलेगा, और इसको बोला गया कि आपको जोड़ने वाला जो कोर्स बेचेगा उसका दो रुपये कमीशन आपको मिलेगा। तो इन्होंने फिर सौ सौ रुपये के कोर्स बेचे, इन्हें दस दस रुपये मिले और दो दो रुपये इस व्यक्ति को मिले कोर्स बेचने के। तो इस तरह ये पिरामिड बढ़ता चला जाता है, लोग कोर्स ज्वाइन करते जाते हैं, पैसे कमाए जाते हैं। ये नॉर्मली पिरामिड स्कीम ऐसे काम करती है। लेकिन बात यह है कि यहाँ जो संदीप माहेश्वरी स्कैम की बात करें, क्या वो स्कैम है भी या नहीं? असल में इसे स्कैम नहीं कह सकते मुख्य रूप से। ये कोर्स है जहाँ ये बोल रहे हैं कि आप, आप एक इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट बन रहे हैं, यानी ये एक बिजनेस सिखाने का कोर्स है जिसको सीख के आप बिजनेस कर सकते हैं और आप बिजनेस के बारे में कई चीज़ें सीख सकते हैं। ये सही बात है यहाँ तक। लेकिन बात यह है कि जब उस कोर्स को आप ज्वाइन करें, या तो आप सिर्फ एज अ कोर्स उसको ज्वाइन करें बिजनेस सीखने के लिए। इसके बाद इन्होंने ये अपॉर्चुनिटीज़ की भी बात की है कि बिजनेस सीखने के अलावा आप चाहें तो एक इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट बन सकते हैं, यानी आप उस कोर्स को सीखने के बाद जो आपने वहां से सीखा आप किसी और को भी सिखा सकते हैं, और वो जब आप दूसरे को सिखाएंगे तो उससे आपको भी, आप कोर्स भी बेच सकते हो किसी और को जो आपने सीखा उससे रिलेटेड कोर्स, या वो आइडियाज़ बेच सकते हो, उस आइडियाज़ को और आगे प्रोपेगेट कर सकते हो, उससे आपको भी कमीशन मिलेगा और इस तरह के मॉडल से आप भी पैसे कमा सकते हो। लेकिन दिक्कत यह है कि जिनको इन्होंने इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट बनने के लिए चुने चुना, यानी अगर आप कोर्स खरीदने जाओ, आप उससे सीखो और फिर आप एक कंसल्टेंट बन जाओ और लोगों को बिजनेस में हेल्प करो तो अच्छी बात है ये। लेकिन अगर किसी ने एमबीए किया हुआ है तब तो वो अच्छी बात है, कंसल्टेंट बन जाएगा। किसी ने बिजनेस किया हुआ है तो भी समझ आता है कि कंसल्टेंट बन जाएगा। लेकिन टेंथ क्लास पास किया हुआ कोई बच्चा या उन्नीस साल का कोई बच्चा आके बोले कि मैं अब कंसल्टेंट हूँ, मैं आपकी बिजनेस बचाने में मदद करूंगा, तो कोई उनकी सुनेगा नहीं।
और ऐसा ही हुआ, कई लोगों ने कोर्सेज किया, उनकी कोई सुन नहीं रहा और उनसे कोई कोर्स ना खरीद रहा है, ना ही उनकी कंसल्टिंग की कोई वैल्यू है, क्योंकि उनकी एलिजिबिलिटी नहीं है। तो ये एक क्रिटिसिज्म लगातार देखा गया है जो इस कोर्स के बारे में किया गया है, लेकिन ये इसको स्कैम नहीं बना देता अभी तक। स्कैम मतलब होता है जब आपको कुछ ऐसा बोला जाए जो इलीगल है या गलत है। तो अभी तक हमें पता नहीं है स्कैम है या नहीं है, इसके बारे में और बातें होंगी तो हमें पता लगेगा। लेकिन तत्काल जो विवाद है वो इसी के ऊपर है कि Vivek Bindra का इनिशिएटिव है बड़ा बिजनेस, और इसी के अंदर जो एक इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट बनाने वाला प्रोपोनेंट है और इस कोर्स की जो फीस है इसको लेकर ही विवाद उठा हुआ है संदीप माहेश्वरी और Vivek Bindra के बीच में। ये पूरा का पूरा विवाद इन दोनों की शुरुआत तब हुई जब ये वीडियो महेश, संदीप माहेश्वरी ने अपने चैनल पर डाला, जिसमें उन्होंने लिखा कि एक बड़े स्कैम को वो एक्सपोज कर रहे हैं। तो इसके बाद से इन दोनों के बीच में एक सीधी सीधी जंग की शुरुआत हो चुकी है। यूट्यूब के सबसे बड़े बड़े स्टार्स के बीच में लड़ाई शुरू हो चुकी है। अब देखते हैं आगे मामला कहाँ तक जाता है और क्या सही में ये स्कैम है भी या नहीं। जानेंगे इस अगले वीडियो में जब ये चीज़ें और थोड़ी डेवलप होगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.